हेलो ट्रेडर्स, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं वो Aurobindo Pharma Limited का शेयर है। देखिए क्वार्टर टू के परिणाम बहुत अच्छे आए हैं इसके, तो अभी हम उसी पे चर्चा करेंगे। देखिए परिणाम नतीजे आने से पहले भी इस पे बहुत ज़्यादा गजब की मूवमेंट आई है, लगभग पचास रुपये आपका ये मूव दिखाया है शेयर ने। अभी आपको क्या करना चाहिए, नए बायर्स को बाय करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए, उस पर भी चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो देखिए Aurobindo Pharma का जो अभी शेयर है आठ सौ दस रुपये पे क्लोज हुआ था। ये अपकमिंग अर्निंग्स के रिजल्ट आ चुके हैं, तो अभी हम लोग उस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। लगभग सात परसेंट की मूवमेंट दिखाया है इस शेयर ने कल। फिफ्टी पॉइंट एट जो है इसका ई एस पी है। मार्केट कैपिटल 445 बिलियन के करीब है। डिविडेंड यील्ड जो है zero point three three percent है। पी ई मतलब प्रॉफिट अर्निंग रेशियो जो है वो 15 है। आइए इसकी फाइनेंशियल कंडीशन को थोड़ा और अच्छे से समझ लेते हैं। तो देखिए मैंने आपको जैसे मार्केट कैपिटलाइजेशन बता ही दिया। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ इनके थर्टी थाउजेंड के करीब हैं। नंबर ऑफ शेयर होल्डर जो है दो लाख बारह हज़ार के करीब हैं। एवरेज वॉल्यूम जो है दस दिन का वो two point six eight three million है, तो मतलब अच्छा खासा वॉल्यूम ग्रोथ इसमें दिख रहा है। फिफ्टी टू वीक जो हाई है nine hundred sixty seven point fifty पैसे है और फिफ्टी टू वीक लो जो है टू हंड्रेड एट्टी एट रुपये पचासी पैसे है। तो इसके हिसाब से ठीक है, अच्छी जगह शेयर मूव दिखा रहा है अपना, अ, क्योंकि आठ सौ से ऊपर है तो काफ़ी क्लोज है अपने फिफ्टी टू वीक हाई के। ये इसकी प्रोफाइल जान लेते हैं। तो देखिए प्रोफाइल में जो सेक्टर है वो टेक्नो हेल्थ टेक्नोलॉजी से बिलोंग करता है, इंडस्ट्री फार्मा की है, मतलब अदर्स में, अ, जो ड्रग्स होती हैं वो प्रोवाइड करती है। Aurobindo Pharma जो एंगेज और मैन्युफैक्चर करता है जेनेटिक फार्मा के जो मेडिसिन्स हो गए या एक्टिव फार्मा इंग्रेडिएंट होते हैं जो वो अपने पोर्टफोलियो में इसके होते हैं, इंक्लूड होते हैं। एंटीबायोटिक्स हो गया, एंटी रिवेटल्स हो गया, कार्डियोलॉजी हो गया और सेंट्रल नर्वस सिस्टम के ऊपर भी मेडिसिन्स बनाते हैं। एंटी एलर्जिक और एंटी डायबिटीज़ के ऊपर भी मेडिसिन ये कंपनी बनाती है। तो काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, बहुत पुरानी भी है, काफ़ी टाइम पहले ही फाउंड की गई थी। देखिए दिसंबर छब्बीस 1986 में फाउंड की गई थी। हेडक्वार्टर इसका Hyderabad अपने India में है। तो आइए इसके जो प्लस पॉइंट निकल के आए हैं इस बार के, वो इनके इवेंट रेवेन्यू और रिजल्ट के बाद उस पर चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए Aurobindo Pharma ने अप्रूव किया है अपना सेकेंड इंटरमेंट डिविडेंड जो है वो एक रुपये पच्चीस पैसे हर शेयर पे ये लोग प्रोवाइड करने वाले हैं जो शेयर पहले से बाई करके रखे हैं। और ये एफ आई मतलब फिस्कल ईयर 2020 से 2021 के लिए हैं। आइए इसकी जो सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट आया है उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। तो aurobindo pharma का जो है 26% मुनाफा हुआ है पिछली बार के मुकाबले, तो ये बहुत अच्छी बात है। देखिए aurobindo pharma का जो सितंबर नेट प्रॉफिट आया है वो 800 करोड़ रुपए के करीब आया है, जबकि लास्ट ईयर 600 करोड़ रुपए के करीब आया था। तो जैसे aurobindo pharma में इन्होंने सेट किया था कि और जो ऑपरेशन रेवेन्यू आया है उससे मतलब अच्छा आया है, क्योंकि इन्होंने सेट किया था कि 7.83 आए, 89 आए, तो उसके मुकाबले ये 800 करोड़, 800 करोड़ आया है 700 करोड़ की बजाय। तो ये बहुत अच्छी बात है इसके प्रॉफिट में। आइए देखिए इसका टोटल रेवेन्यू जो ऑपरेशन से निकल के आया है वो सिक्स, चौंसठ बिलियन रुपीस के करीब है और पिछली बार का जो था वो 56 बिलियन के करीब था, तो उसमें भी बढ़ोतरी हुई है। तो ये बहुत अच्छी बात है, काफ़ी अच्छी मूवमेंट आपको इस सेक्टर में देखने को मिल सकती है। और aurobindo pharma ने अप्रूव कर दिया है अपना बिजनेस जो है और नेक्स्ट फार्मा के साथ, तो उसका जो अब इलिगो फार्मा स्पेशलिस्ट हो जाएगा, तो उसकी वजह से इनको अप्रूवल मिल चुका है ट्रांसफ़र का अपने बिजनेस का। तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ निकल के आई है इसके लिए। देखिए जो टेक्निकल कॉल निकल के आती है या जो हम लोग डिसाइड करते हैं वो कैसे डिसाइड करते हैं, जो मोस्ट पॉपुलर इंडिकेटर्स हैं अपने मूविंग एवरेज, ऑसिलेटर, पिवटल्स, उससे रिजल्ट डिसाइड होता है कि आपको बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए, या जो पहले से बाय करके रखे हैं उनको होल्ड करना चाहिए। तो जो ओवरऑल कॉल निकल के आ रही है शेयर पे वो बाय की निकल के आ रही है। अगर आप मंथली बेसिस पे देखें या वीकली बेसिस पे देखें और डेली बेसिस पे देखें। Thanks guys for watching this video. अगर आपका इस शेयर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट में जरूर मेंशन करिएगा।